हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका इस वीडियो में और मैं हूं आपका होस्ट और दोस्त कमल। तो आज हम एक सिंपल ये प्रॉब्लम है, इसका डिस्कशन करेंगे। तो हमें यहाँ पर एक राइट एंगल ट्रायंगल गिवन है और उस राइट एंगल ट्रायंगल के अंदर एक पिंक कलर का ट्रायंगल है, उसका हमें एरिया फाइंड करना है और कुछ कुछ इन्फॉर्मेशन हमें यहाँ पर गिवन है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, पी पिंक कलर का जो ट्रायंगल है उसका एरिया निकालने का क्या-क्या तरीका हम सोच सकते हैं। तो मैं जो सिंपल मैं यहाँ देख रहा, देख पा रहा हूं उससे हम क्या कर सकते हैं, जो, जो मैं तरीका सोचा है। देखिए, अगर मैंने ऊपर वाले को भी पिंक कर दिया तो मैं इस पॉइंट को ए बोल देता हूं, इसको बी बोल देता हूं, इसको सी बोल देता हूं और इसको डी बोल देता हूं। ठीक है, पिंक कलर का जो ट्रायंगल है वो कौन सा है, पी डी सी, जो कि मैंने आपको प्रीवियसली बताया था। ठीक है, अभी मैंने ऊपर वाला जो है वो उसको, आ, पिंक कर दिया है। ठीक है, तो हमें कुल मिला के ये वाला और ये वाला, ये एरिया हमको निकालना है, बी डी सी, इस ट्रायंगल का एरिया निकालना है। ठीक है, तो इसके लिए मैं ऐसा कर सकता हूं कि मैं एरिया निकालूं, area of triangle A B C निकालूं और इसमें से मैं माइनस कर दूं area of triangle A B D, तो जो बचेगा वो होगा area of triangle B D C. ठीक है, उस एरिया में से उतना माइनस कर देंगे तो, अ, बी डी सी ट्रायंगल का एरिया आ जाएगा। ठीक है, तो बस जस्ट इतना करना है हमें और मेरे हिसाब से ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। तो हमें ए बी सी ट्रायंगल निकालने के लिए उसकी पूरी हाइट पता होनी चाहिए, तो हाइट हमें पता नहीं है तो इतना पार्ट हम एक्स मान लेते हैं। जो हाइट होगी वो पूरी कितने हो जाएगी, अ, x plus two. So L H S को लेकर हम सॉल्व कर रहे हैं। Area of triangle A B C कितना होगा, half into base into height. तो हाफ इंटू बेस जो है वो फाइव है और हाइट कितनी है, एक्स प्लस टू। ठीक है, minus area of triangle A B D, A B D triangle का एरिया कितना हो जाएगा, हाफ इंटू इसका जो बेस है वो है फाइव और हाइट है एक्स। ये क्या आएगा हमारे पास, area of, uh, triangle B D C. और जब हम इसे सॉल्व कर देंगे तो मैं सॉल्व कर देता हूँ, one by two five x plus one by two five into two minus one by two five into x. तो one by two five into x, one by two five into x ये हो जाएगा कैंसिल, यहाँ पर टू से टू कैंसिल हो जाएगा और एरिया जो है वो आया है फाइव सेंटीमीटर स्क्वायर के। ठीक है, तो जो Pink Triangle है जिसको BDC से हम रिप्रेजेंट कर रहे हैं, उसका जो एरिया है वो कितना है, फाइव सेंटीमीटर स्क्वायर के बराबर। ओके, सो ये था एक सिंपल सा problem. So I hope that this video will be helpful for you all. Video पसंद आए तो उसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करना ना भूलें, नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करें ताकि जैसे ही नया वीडियो अपलोड हो आपको तुरंत उसकी इंफॉर्मेशन मिल जाए। Thank you so much, thank you for watching. जय हिंद, वंदे मातरम।